Hello creative actors, this side Amit Singh, I'm an actor filmmaker. This is presented by Lemon Chillies Film in association with CIMSMEs. आवाज़ यानी कि एक बेहतर आवाज़ कैसे रिकॉर्ड की जाए, अपनी आवाज़ में बेस कैसे लाया जाए, अपनी आवाज़ को किसी के सामने भी कैसे अच्छा प्रेजेंट किया जाए। यानी कि यदि आपको कभी अपनी आवाज़ अच्छे से रिकॉर्ड भी करनी है, मान लीजिए आपके पास कोई नॉर्मल साधन है, तो आप कैसे एक अच्छी और एक बेहतर आवाज़ रिकॉर्ड कर सकते हैं, आज हम इस पर चर्चा करने वाले हैं। तो मैं आपको सबसे पहले ये बताना चाहूँगा कि सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या होती है जब हम आवाज़ रिकॉर्ड करते हैं। मैं आपको एग्जाम्पल देकर बताता हूँ। अभी आप लोग ये सोच रहे होंगे कि मैं यहाँ पर साइलेंट क्यों हो गया। अब आपने मेरे इस माइक के थ्रू जो वॉइस आ रही है, यानी कि जो मेरे पीछे साउंड चल रहा है, जो टीवी का साउंड चल रहा है, वो आपको आवाज़ आ रही होगी। और इस इस रूम में, इस एनवायरनमेंट में, जो मेरे studio में है, आपको जो हिसिंग है, जो वॉइस की यानी कि जो नॉइज़ है, वो आपको आ रही होगी ऑटोमेटिकली इस माइक के थ्रू। बहुत ही ज़्यादा बेकार नॉइज़ आ रही होगी, बहुत ज़्यादा अटपटी सी लग रही होगी, यानी कि हम इसको बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल नहीं कह सकते। अच्छा है, ठीक है, आप माइक के थ्रू रिकॉर्ड कर रहे हैं तो आपको मेरी आवाज़ बेहतर सुनाई दे रही होगी, लेकिन इसको प्रोफेशनल तरीके से आप बिल्कुल नहीं कह सकते, राइट। प्रोफेशनल वॉइस क्या होती है वो मैं आपको बताता हूँ। <laughs> तो अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं आखिर गाड़ी में आके क्यों बैठ गया हूँ भाई। आपको आवाज़ में कुछ फ़र्क नज़र आया? मैं आपको कुछ सुनाना चाहता हूँ। कुछ फ़र्क पता चला आप लोगों को? यानी कि इस गाड़ी में बिल्कुल भी नॉइज़ नहीं है, यानी कि बिल्कुल साउंड प्रूफ। यदि आप voice over या फिर कोई अपनी वीडियो में आवाज़ देना चाहते हैं, या फिर आप चाहते हैं कि अपनी आवाज़ को बुलंद तरीके से निकाल कर रिकॉर्ड कर सकें, तो उसके लिए आपको कुछ ऐसा ही जुगाड़ सेट करना पड़ेगा मेरे दोस्तों। यकीनन ये जुगाड़ आपके लिए बिल्कुल फिट है और मैं भी इस जुगाड़ को कभी-कभी इस्तेमाल कर ही लेता हूँ। तो जैसा कि आपने देखा कि मैंने आपको दो जगह का एनवायरनमेंट चेक करा दिया, यानी कि आप जब गाड़ी में जाते हैं तो आपको इधर-उधर का साउंड बहुत कम आता है, मतलब नेग्लेक्ट हो जाता है। हल्का फुल्का साउंड तो आएगा ही आएगा, ठीक है, क्योंकि आपका जो एनवायरनमेंट है पूरा अकॉस्टिक नहीं है, तो उसको भी आप बेटर, आप जितना ज़्यादा पैसा लगाएंगे उतना अच्छा आपका एनवायरनमेंट होता चला जाएगा, उतना ज़्यादा आपका साउंड प्रूफ अकॉस्टिक रूम होता चला जाएगा, जिससे कि आपकी जो साउंड क्वालिटी है वो much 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 better आपको सुनने में आएगी, राइट। अब बात आ जाती है इक्विपमेंट की, यानी कि आपको इक्विपमेंट किस तरह का इस्तेमाल करना चाहिए। अभी जो आप मेरे पास ये माइक देख रहे हैं, तो मैं आपको इस माइक के थ्रू जो दिखा रहा हूँ, अभी मैं पास में लेकर आया हूँ तो आपको आवाज़ कुछ और अलग तरह की नज़र आ रही होगी, सुनने में आ रही होगी, राइट। और नज़दीक लेकर आया हूँ तो आपको कुछ और अलग तरीके से फटी फटी सी आवाज़ नज़र आ रही होगी। I think सुनने में ऐसा महसूस हो रहा होगा कि बहुत ज़्यादा आवाज़ फट रही है। और अगर मैं थोड़ा सा स्लो बोलता हूँ तो आपको शायद कुछ ऐसा अंदाज़ महसूस होगा जो शायद आप लोग रात के वक्त सुनते होंगे कान में लगा के। <laughs> और जब मैं इसको थोड़ा सा दूर कर देता हूँ तो आपको आवाज़ का फ़र्क महसूस साफ-साफ लग रहा होगा कि इसका रूम का एनवायरनमेंट कितना ज़्यादा ले रहा है, राइट। तो इस तरह के से आप अपना जो है अगर साउंड रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो ये जो माइक होते हैं ये इजीली आपके लिए अवेलेबल हो, तो वहाँ से आप बाई कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको कुछ एक और माइक दिखाना चाहता हूँ जिसके थ्रू आप अच्छी वॉइस और भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो ये रहा वो आइटम। मेरे पास एक और माइक है जिसको मैं आपको दिखाना चाहूँगा, जिससे मैंने बीच में कुछ वीडियोज़ भी बनाई थी जो आप लोगों ने देखा भी होगा ऑब्वियसली, और आप लोगों ने इसका दर्शन किया हुआ है ऑटोमेटिकली। बड़ा ही प्यारा सा माइक है और बहुत ही खूबसूरत सा माइक है और बहुत सस्ता भी मिल जाता है। बहुत सस्ता तो नहीं कह सकता, लेकिन प्रोफेशनल क्वालिटी किसी बहुत ज़्यादा हद तक आपको बहुत अच्छी मिल सकती है। ये है बोया का B Y M M one, यानी कि आपको 1500 से लेकर 2000 तक के बीच में आपको ये माइक अवेलेबल हो जाता है अमेज़ोन पर या फिर ऑफलाइन, ऑफलाइन मार्केट में आप कहीं से भी इसको परचेज़ कर सकते हैं, राइट। इसके साथ आपको ये विंड शील्ड मिल जाएगी, यानी कि जो आप जैसे कहीं बाहर आप रिकॉर्ड करने वाले हैं तो ये आपके पास ऐसे आप इसको लगाइए, then आप जहाँ चाहें इसको बाहर ले जाकर भी शूट कर सकते हैं। उससे आपकी जो नॉइज़ जो है, जो हवा जब चलती है तो डायरेक्ट माइक को हिट करती है, तो वो जो है बहुत हद तक आपका इसको प्रोटेक्ट करता है ये विंड शील्ड, जो कि ये कैट बड़े खूबसूरत सा, बड़ा प्यारा सॉफ्ट सॉफ्ट सा नज़र आ रहा है। तो यानी कि और उसकी कुछ देखिए विशेषताएं मैं आपको बता देता हूँ कि जब भी आप कभी इस माइक से भी रिकॉर्ड करें तो भी आपको बहुत ही खासा ध्यान रखना है। तो चलिए मैं आपको इस माइक से भी रिकॉर्ड करके दिखाना चाहूँगा। तो पहले तो मैं इसको लगा देता हूँ इस, इस वाले माइक की जगह पर, ठीक है।
कैसे बताऊं मैं तुझे कि कितनी मोहब्बत करता हूं मैं तुझको। मैं बताना चाहता था, लेकिन वो शायद सही वक्त नहीं था। और अब जब सही वक्त है तो तू मेरे पास नहीं है। कैसे बताता मैं तुझको कि मैं तुझसे कितनी मोहब्बत करता था, कितनी मोहब्बत करता था। <laughs> तो ये है वो माइक जिससे आप बहुत खूबसूरत आवाज़ निकाल सकते हैं। सेम एनवायरनमेंट है, मैंने कोई एनवायरनमेंट चेंज नहीं करा है और मैं वहीं बैठा हुआ हूँ। पीछे टीवी चल रहा है, आपको आवाज़ बहुत माइन्यूटली सी आ रही होगी, लेकिन इसकी जो वॉइस क्वालिटी है और जो पहले वाले माइक की वॉइस क्वालिटी है, बहुत फ़र्क है, बहुत ज़्यादा, you know. तो मैंने कहा ना, जितना आप गुड़ डालते चले जाते हैं चाय में या शक्कर डालते चले जाते हैं, चीनी डालते चले जाते हैं, उतना ज़्यादा चाय मीठी होती चली जाती है, उतना ज़्यादा आपको फील होता है कि वाह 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 वाह। तो जो ज़्यादा मीठी चाय पीना पसंद करते हैं वो इस तरह के माइक को पसंद कर सकते हैं, यानी कि बहुत ही प्रोफेशनल माइकों में से एक है और बहुत सस्ता भी है। यानी कि अगर आप नॉर्मली पॉडकास्ट करते हैं, कुछ भी करते हैं, वीडियो बनाना चाहते हैं, अच्छी साउंड रिकॉर्ड करना चाहते हैं, तो उनके लिए ये एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है। एक रिकमेंड कर रहा हूँ, मेरे को कोई भी ये पैसे वैसे नहीं देने वाला है, ठीक है, मैं इसका वो नहीं कर रहा हूँ आपके सामने, ठीक है। आपको इसकी और इस वाले माइक की क्वालिटी में ज़मीन आसमान का अंतर नज़र आ रहा होगा, इतना ज़्यादा भी नहीं होगा बट बहुत ज़्यादा है। जो लोग मतलब साउंड के बैकग्राउंड को समझते हैं उनके लिए ये एक बहुत बड़ा वरदान साबित हो सकता है। यानी कि जो लोग अच्छा साउंड रिकॉर्ड करना जानते हैं, चाहते हैं, जानना चाहते हैं, या फिर आगे चल के प्लान आउट कर रहे हैं कि वो एक अच्छा साउंड रिकॉर्ड करेंगे, तो ये उनके लिए एक बहुत ही अच्छी चीज़ है, राइट। तो अब बात आती है कि दरअसल एक अच्छा बेहतर साउंड रिकॉर्ड करने के लिए आपको क्या करना चाहिए। यानी कि मान लीजिए आपने एक अच्छा माइक खरीद लिया, आपने चलो साउंड भी प्रूफ कर लिया अपने आप को, और आपके रूम में नॉइज़ नहीं है, तो अब क्या करना है आपको, यानी कि जो आपका साउंड है वो अच्छा कैसे निकले, यानी कि जो बेस है वो कैसे निकाला जाए। तो ज़्यादातर जो हम बोलते हैं अपने गले का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं और नाक का इस्तेमाल बहुत करते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, मैं भी कभी-कभी ऐसे ही कर बैठता हूँ। लेकिन जो सही तरीका है वो ये होता है कि आप हमेशा अपने पेट में जो सांस होती है, हवा लीजिए, भरिए राइट। आप अपने आप को कंफर्ट फील में लेकर आइए। सबसे पहले आपको बिल्कुल रिलैक्स होना है, यानी कि जब भी आप कोई voice over करने जाएं तो पहले अपने आप को रिलैक्स कर लीजिए। रिलैक्स करना इतना ज़्यादा ज़रूरी है कि ये समझ लीजिए यदि आपने रिलैक्स नहीं करा तो आपकी वॉइस में कन, कंपन नज़र आएगा, यानी कि बिल्कुल कांपती हुई नज़र आएगी, जो कि वाइब्रेट वाइब्रेट करती हुई नज़र आएगी। बहुत ही सुनने में बड़ा अजीब सा फील होगा, ऐसा लगेगा डर रहे थे आप बोलते वक्त, राइट। तो आपको डरना नहीं है, क्योंकि आप जब voice over करते हैं या फिर आप जब भी कहीं जाकर बात करते हैं किसी से तो आप बड़े ही you know feel relaxed होकर बात करते हैं। और जब भी एक आरजे होता है या फिर कोई भी इन्फ्लुएंसर होता है जो कि वॉइस के थ्रू या फिर अपने लेक्चर्स के थ्रू, जैसा कि आजकल बहुत सारे मैंने ऐसे वीडियोस देखे हैं जो लोग साउंड को लेकर, यानी कि अपनी शायरी होती है, पोइट्री होती है, उनकी कुछ कविताएं होती हैं, उनकी कुछ लेखन होते हैं, उनको वो अपने वीडियोस के माध्यम से, अपने वॉइस के माध्यम से वो चीज़ों को पहुंचाते हैं। तो सबसे पहले जो उनको खासा ध्यान रखना है वो ये कि उनकी जो वॉइस है, जो भी अपना वो बोलते हैं, उनका प्रोनाउंसिएशन बहुत ही ज़बरदस्त होना चाहिए। यानी कि जब भी वो बोलें तो पहले तो वो शब्दों को ढंग से पढ़ लें कि आखिरकार वो बोलने क्या वाले हैं। यानी कि आ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप लोग उस पर ध्यान नहीं देते होंगे, लेकिन फिर भी मैं चाहूँगा कि आप एक शब्द को कई बार पढ़ें और शुरुआत आप छोटे-छोटे लाइन से कीजिए। यानी कि आपको एक बार में ऐसा नहीं है कि सुपर खां बन जाना है, यानी कि आप एक बार में ही रफू चक्कर हो जाएंगे पूरा कर करा के, ऐसा नहीं करना है आपको। आपको बिल्कुल रिलैक्स रहना है। आपको एक लाइन पकड़नी है और एक लाइन में जितने भी शब्द हैं उनका सही मतलब समझना है कि आखिरकार किन शब्दों पर ज़्यादा फोकस मुझे करना चाहिए, राइट। और जब आप हर एक शब्द का मतलब समझेंगे तो उसके अंदर आपको वॉल्यूम का भी ध्यान रखना है, उसके अंदर टेम्पर भी रखना है, यानी कि हर एक शब्द का एक टेम्पर वॉल्यूम कितना होना चाहिए, उसके अंदर कितना फोर्स लगाना चाहिए, कहाँ पॉज देना चाहिए, यानी कि कहाँ रोकना चाहिए और कहाँ मुझे उस शब्द में घुमाव देना चाहिए, राइट। तो जो चीज़ें जब आप वो बोलना शुरू करेंगे और जब आप ये करना शुरू करेंगे और जब पेट में सांस भर लेंगे और सांस का भरपूर इस्तेमाल करेंगे, गले का इस्तेमाल करेंगे और जहाँ जहाँ आप अच्छा बोल सकते हैं और बेस से आप अगर बोलना चाहते हैं तो पेट में सांस भरपूर मात्रा में रखिए। तो जो लोग बेस वाली आवाज़ पसंद करते हैं तो उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि वो अपने अंदर सांस भर के रखें और बार बार सांस का इस्तेमाल करें। यानी कि जितनी ज़्यादा आपके अंदर सांस होगी उतना ज़्यादा आप अच्छे से निकाल पाएंगे, यानी कि एक्सहेल कर पाएंगे, राइट। तो आपको सारी चीज़ों को ध्यान रखना है कि जब भी आप कभी भी बोलें तो आपको अपने अंदर सांस का बहुत ज़्यादा you know भराव होना चाहिए और जब भी आप बोलें तो कई बार सोचिए, कई बार समझिए और इस लाइन को बार बार पढ़िए और पढ़ने से ही आपको जो है उसकी गहराई को पता लगता है। गहराई का पता लगेगा तो आप उस शब्द का सही मतलब समझ पाएंगे, राइट। सा, शा, श, इन सब का सही उच्चारण करना सीखिए। भा, मा, फा, अड़ा, भड़ा, इन सब चीज़ों को, यानी कि हिंदी में अगर आप बात कर रहे हैं दोस्तों, हिंदी में अगर आप बात कर रहे हैं तो हिंदी बहुत टफ लैंग्वेज है, मजाक नहीं है, इसको हल्के मत लीजिएगा, राइट। आप इंग्लिश नहीं बोल रहे हैं, इंग्लिश बहुत आसान है, कोई भी पढ़ सकता है, बोल सकता है, लेकिन हिंदी बहुत टफ है, राइट। तो थोड़ा सा ध्यान रखिए। और उर्दू के वर्डों को जब आप बोलें, शब्दों को जब बोलते हैं तो उसमें भी बहुत ही खासा ध्यान आपको रखना होगा। और इन सब चीज़ों को जब आप कर लेते हैं तब आपको एहसास होता है कि यस, आप अब कुछ करते हुए नज़र आ रहे हैं और बहुत ही खूबसूरत चीज़ आपकी निकल के आ रही है। और यही चीज़ें होती हैं जो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट you know चीज़ें होती हैं कि जब आप बोलते हैं तो आपकी जो साउंड है बहुत क्रिस्टल क्लियर नज़र आती है और आपके अंदर का जो you know stamina है, जिस तरीके से आप बोलते हैं या फिर आप वे ऑफ प्रेजेंटेशन है, वो कितना गज़ब आपका निकल कर आएगा, राइट। तो ये सारी चीज़ों पर बहुत ध्यान रखना है आपको हमेशा। जब भी आप एक्ट यानी कि साउंड के बारे में बात करें तो आपको इन सब चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। रूम एकॉस्टिक होना चाहिए, आपका जो है साउंड की जो डिलीवरी है वो सारी चीज़ों पर फोकस करना है। आपका जो इक्विपमेंट है वो बहुत अच्छा होना चाहिए, माइक बहुत अच्छा होना चाहिए। ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। और जब आप बोलते हैं तो बोलते बोलते भी आपको बहुत सारी थकावट हो जाती है। तो ऐसा नहीं है कि आप बोले नहीं, यानी कि रोक रोक दें बोलना, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप पानी पीजिए थोड़ा सा और थोड़ा सा घूम लीजिए, फिर लीजिए, फिर उसके बाद आके बैठिए, थोड़ा रिलैक्स फील कीजिए। आप उसको बोझ मत समझिए, काम मत समझिए, आप इसको एंजॉय के साथ कीजिए और फील कीजिए कि आखिरकार मुझे वो शब्दों को एक मोतियों की तरह पिरोना है। जब तक आप मोतियों की तरह आ, माला में जैसे मोती पिरोते चले जाते हैं, उसी तरह से यदि आप शब्दों को you know वाक्य के रूप में निकालना शुरू कर देंगे तो बहुत ही खूबसूरत चीज़ एक निकल कर आती है, जिसको सुनने के बाद लोग कहते हैं यार you are great RJ, आप कितने अच्छा आरजे हो, आप कितना अच्छा बोलते हो, रेडियो जॉकी हो आप <laughs> आप कितना अच्छा voice over आर्टिस्ट हो, आप कितनी अच्छी आवाज़ है यार, कितना बेस है आपकी आवाज़ में, ओ my God, अरे आप, आप कैसे बोल लेते हो, आप इतना अच्छा बोल कैसे सकते हैं आप, मतलब क्या तरीका होता है। हमेशा याद रखिएगा कि जो साउंड जब भी आप रिकॉर्ड करें तो माइक का डिस्टेंस भी देखना है, वो सारी चीज़ों पे हम बात करेंगे आ, आने वाले सभी वीडियोस में। और जब भी आपको लगता है कि कुछ और डिफ़िकल्टीज़ हैं जो आप फेस करते हैं साउंड रिकॉर्ड करते वक्त, या फिर आपकी क्वालिटी अच्छी नहीं आती है, और एडिटिंग आप कैसे करें, तो उस पर भी हम वीडियो बनाएंगे। यदि आपको लगता है कि आपको इस टॉपिक पर और ज़्यादा डीप नॉलेज लेनी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर मैसेज कीजिए कि आपको और ज़्यादा डिमांड डिमांड चाहिए, यानी कि इससे ज़्यादा और चाहिए, तो मैं उसमें कोशिश करूँगा कि आपके लिए और अच्छी चीज़ें लेकर आऊँ, राइट। तो ये तो रहा आज माइक, साउंड और कैसे रिकॉर्ड करनी चाहिए, क्या चीज़ें ज़रूरी होती हैं एक बेसिक साउंड रिकॉर्ड करने के लिए। I hope आपको बहुत पसंद आई होगी। पसंद आई है तो आपको पता है क्या करना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है इस चैनल को और शेयर करना है, क्योंकि मैं ही तो हूँ आपके दिल को समझने वाला एक इंसान। जब आप परेशानियों में थे तो मैंने ही आपका साथ दिया था। डर रहे होंगे आप लोग कि आखिरकार मैंने इनका चैनल सब्सक्राइब कर दिया तो कहीं मुझे इनसे प्यार तो नहीं होगा। <laughs> नहीं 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 नहीं, प्यार नहीं होगा तुम्हें मुझसे, बल्कि मेरी और तुम्हारी एक बहुत गहरी दोस्ती हो जाएगी, बहुत गहरी।